वित एवं रजसु मंत्री कैप्टन अभी मन्यू ने कहा कि हरियाना में इस समय भाजपा को अपने जन हीतैशी नीतियों के कारण जनता का एक तरफा समर्थन मिल रहा है। आयोजित विभिन कार्यकरमों के दोरान ग्रामिन जनसभाओं को संबोधित करते हुए कही। इस दोरान ग्रामिनों ने फूल मालाओं और पगड़ी पहना कर वित मंत्री कैप्टन अभी मन्यू का भव्य स्वागत किया। भुपेंद्र हुड़ा के दिये गए बयान में हरियाना में अपरात काफी बड़ा है। उस पर बोलते हुए वित मंत्री ने कहा कि भुपेंद्र सिंग हुड़ा पहले यह बताएं कि अपने प्रदेश अध्यक्ष के सिर पर लाठी मारने का काम किस ने किया था। भुपेंद्र हुड़ा एक दलित और युवा प्रदेश अध्यक्ष को स्विकार नहीं कर पा रहे हैं। उनकी पार्टी में पिछले दिनों एक विधायक ने कॉंग्रेस के प्रदेश नेत्रित्व पर ही आरोप लगाया कि मेरे साथ गाली गलोच की गई है। तो कानून व लोगदल, जेजेपी या कॉंग्रेस सुड़ करके भारते जिनता पार्टी में शामिल हो रहे हैं। पूरे देश में जब से निरिंदर भाई मोदी जी के नेतरत्व में दुबारा इंडिये के सरकार बनी है। हर्याना प्रदेश में भी आज एक नई प्रकार की चेतना और जागरती वह शुरू हो रही है। कि अब हर्याना प्रदेश वह है राष्टर की मुख्यधारा की राजनिती करना चाहता है। इसमें अनेकों लोग आज भारते जिनता पार्टी में शामिल हो करके राष्टरबाद की राजनिती को अपना रहे हैं। नानों दुजान पार्टी में शामिल हुए हैं। और इससे पार्टी को बड़ी मजबूती मिली है। निश्यत तोर पर हईयाना में जो लक्ष है 75 पार का उससे कहीं जादा मतों से दुबारा 123 पार्टी की सरकार बनने वाली है। अभी तोर देर पर लिका था कि अभी ट्रेलर है पिकसर अ शीखने का काम नहीं किया। हम अपने समाजी कनोहों के अधार पर सरकार में आए। और सरकार में आते वे बहुत सारी चीजों को सीखने जानने का आउसर मिला। शासन पर शासन की संस्कृती को भी समझने का आउसर मिला। किस प्रकार से नीतिया मनाई जाती हैं, कानून मन से किया जाए इसको सीखने का काम करेंगे तो स्वभाविक है कि नई चीजें समझने में समय लगा है और हमने हरियाना प्रदेश में एक नई राजनिती एक नई व्यवस्था की शुरुआत की है जहां दो क्रोड साथ लाग हरियाना के जो मालिक हैं अब वह लोगतंतर में सही मायनों में वही सरकार के मालिक हैं और ऐसा विश्वास बारति इंता पार्टी ने मनोरला जी के नितरतों वाली इस सरकार में दिलाने का काम किया है तो इस बार जब लग्सपष्ट दिखाई दे रहा है कि दूसरी टर्म भारति इंता पार्टी को मनोरला जी के नितरतों मिलने वाली है तो पिशली बार का जो अनुभव है उस आधार पर हम पहले दिन से ही विश्वास के काम तेजी से करने वाले हैं तो इसलिए मैंने कहा था कि अभी तो हमने पहले पांच वर्षों में केवल ट्रेलर दिखाया है विकास की असली पिक्चर तो दिखाना भी बाकी है एस वाईल की बात तो जैसे जिसे सुनाव नजदिक आती है तब कही न कही है जिन बाहर निकला है क्या इसके उपर ध्रातल पे कोई काम किया जा रहा है विकिव आप ने इस बात को देखा होगा कि कॉंग्रेस के दस साल के शासनकाल में एस वाईल के उपर बिना किसी कारण के सुप्रीम कोट में प्रेजिनिशल रेफरेंस आर्टिकल 143 के तहत वह सुनवाई लंबित पड़ी रही और कभी हरियाना सरकार ने सुप्रीम कोट में जाकर के उसको सुनवाई को पूरा करने के लिए कहा नहीं हमारी सरकार ने सरकार में आते ही अच्छे से अच्छे वकील करके और सुप्रीम कोट में निवेदन किया कि आपका जो भी फैसला है लेकिन जल्दी सुनाईए सूप्रिम कोट ने फैसला हरियाणा के पक्ष में दिया और उसके बाद जस परकार से पंजाब और उसमें वाताूर्ण मना उसके बवजब हमने सूप्रिम कोट में कहा कि अब आपका फैसला आगया है आप इस फैसले को तामिल करवाईए तो एक्जिक्विशन पेटिशन जो है वो हमने डाली अब उस एक्जिक्विशन पेटिशन पे सुप्रीम कोट ने एक सला दी है कि एक बार हरियाना पंजाब और केंदर मिल करके इस पर विचार कर ले नहीं तो सुप्रीम कोट जो है वो अपने तरीके से इसको तामिल करवाएगा यानि कि ये फैसला भी हरियाना के पक्ष में आ रहा है कि अब सुप्रीम कोट अपनी जिम्मदारी ले करके इसको तामिल कराने का काम करेंगे सुप्रीम कोट के निर्देश अनुसार बातचीत करनी है तो बातचीत करेंगे हम अपनी जगे पर कायम है कि सर्वोच नेयला का फैसला है रावी व्यास का पानी हरियाना की प्यासी बूमी को मिलना चाहिए वो SYL उसके लिए निर्मान करना वह बहुँत जरोरी है और उसको पूरा करना बहुत जरोरी है हमने बजट में प्रावधान कर रखा है हम पूरा बजट जो है वो देने के लिए तयार है हमें जल्द से जल्द ये SYL का निर्मान हो इसके लिए हम प्रयास कर lên बुपेंदर सिंग उड़ा पहले तो ये बात हुता है कि अपने प्रदेश अद्धिक्ष के सर पर लाठी मारने का काम किरों ने किया था उन्दरें तर एक युवा पूरु सांसद दलित को अपने प्रदेश अद्धिक्ष के रूप में स्विकार नहीं कर पा रहे हैं उनकी पार्टी में पिछले दिनों एक विधायक ने कांगरिस के प्रदेश ने तरत्व पर यारूप लगाया कि उनके साथ में गाली गलोच की गई तो कानुन तो विवस्ता तो ये लोग खराब कर रहे हैं महलूँ